मोदी की मंत्री को माया की चिंता केंद्री वंत्री उमाभारती मायावती को लेकर बेहत चिंतित हैं। उन्हें चिंता इस बात की है कि सपा बसपा गठ बंदन के बाद कहीं मायावती पर कोई संकट ना आ जाए। सुनिये तो सही जहासी में पत्रकारों से क्या बोली उमाभारती। उमाभारती ने कहा गेस्ट हाउसकान के दौरान जिस दल के लोगों ने कभी मायावती की जान और इज़त पर हमला किया था आज वो उन्हीं से हाथ मिला रही है। उन्होंने पत्रकारों से गुजारिश करते हुए कहा कि आप किसी भी तरह मेरा नंबर मायावती जी तक पहुँचा दीजे ताकि उन पर जैसे ही संकट आए वो मुझे तुरंत याद करें। जो गटबंदन कांशी राम जी और मुलाइम सिंग जी के समय पर हुआ था वो सबसे मजबूत था। उस गटबंदन का जो हाल हुआ था वो इतहास में दर्जे और इसलिए मैं चिंतित हूँ कि मायावती जी का किसी भी देना मुझे फोन आ जाएगा क्योंकि ब्रमदत दुवेदी जी तो अब है नहीं जब रेस्ट हाउस का कांड हुआ था तो ब्रमदत दुवेदी जी ने अपनी जान पे खेल करके मायावती जी की जान बचाई थी वाय मायावती जी ने जान ही नहीं उन्की इज़त भी खत्रे में थी तो वो सब बचाने का जो किया था वो ने मेरे बाट मत काटीए गई गया हमें तो यह कहा गया था उनकी जान खत्रे में थी लेकिन माया बती जी का इस्टेटमेंट आप लोग को याद होगा यही था जो उनकी जान और इजट में हमला बोले थे आज उनके साथ वो हाथ मिलाए हुए हैं तो आप समझ लिजे कि हमसे कितना डल लग रहा है रटाचारि को और अपरादियों को और वो कितने दिन चल पाएंगी इसलिए में जहां सी मेरा घर है आप मेरे घर के लोग हो आप तो मेरा मुबाइल नंबर विजवा दो उनके ऑफिस को कि जैसे उन पर संकाटावे तो रंद मुझे फोन करें तो मैं उनको बचाने के लिए आ जाओग दोनों दलों में बात बिगडी तो मुलायम सरकार अल्पमत में आ गई मैवती ने लखनों के गेस्टाउज में विधायकों की बैठक बुलाई थी बसपा और भाजपा की नस्दीकियों से नाराज सपाई वहां पहुँचकर हंगामा करने और बसपाईयों को पीचने लगे मैवती ने डर कर खुद को एक कमरे में बंद कर लिया जिसे बाहर से पीटा जा रहा था ततत कालीन भाजपा विधायक भ्रहमदत दिवेदी ने मैवती की हिफाज़त की थी तब से मैवती उन्हें अपना भाई मानने लगी थी उनके निधन पर फूट फूट कर रोई थी